ये गाइज वेलकम बेक तो मैं चैनल और अभी मैं आज थोड़ा मैंने स्टाइल में बोला है मतलब ऐसी थोड़ा सा क्योंकि रोज वही होप अच्छे होंगे यह सब बोलते बोलते ना इतने सारी वीडियो बना ली तो मैं तो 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 एसमें थोड़ा सा अलग तो कैसे हो और अभी मेरा ये रेफिरीज डेटर जो है वो ओपन नहीं हुआ है इसमें आते हैं वो सर्विस सेंटर वाले इसको खुल के पूरे डेमो देखे जाते हैं नॉर्मल फ्रीज की तरह नहीं है कि मतलब यूं चालू कर दिया और स्टाट होगे इसमें पैनल वगरा है तो वो स तो आया नहीं यह आया रात को फिर बोले कि मतलब बाद में आएगा और सुबह में रिशब जा चुका है तो बहुत बड़ी जंग जीत लिए मैंने प्रेस करके रभी भी पांच मिनट है जाने में तो यह अच्छा है अब मैं इनको टांग दू एके करके तो लगा दिये मै मैंने इसमें अंदर करदबन और अब लगी मुझे प्यास अब थोड़ा से अपने मूह पे पेंट बगरा करूं थोड़ा सा लगूगी हां मैं सीनू को इसको लेने घर लेके हूंगी अब और मैंने दूद भी रखा था यार करें माइब होट क्या हुआ में दूद स्लोग इसमें रखा था अच्छा गरम हो गया है कि इस पर लाइटर रखिया है यह मेरा इस्टेंड यह मैंने ऑनलाइन मंगाया था फ्लिप कार्ट से आई थिंक हां और दूद मेरा बहुत अच्छे से गरम हो चुका है मतला स्मय कुछ काम करते हुआ ना स्लोग इस पर रख देती नो ताकि इनका पानी निकल जाए तो मैंने दूद को थोड़ा सा खोल दिया है ताकि इसकी भाप निकलती रहे और अब मैं रेडियो जाती हूं सीनू को लाने के लिए अभी फ्रुजवाले से बात हुई थी बोल रहा है कि वह लड़का जो है मतलब जो इसका डैमो देगा वाने वाला है तो सब काम करके हम लोग उसका ही वेट कर रहे हैं और मैं और अनाया और रिशव मेरा सो रहा है तो वह आएगा तब दिखाएंगे इससे के चालो करना है से बताँ तो मुझे तो अंदर से लग रहा है जल्दी से इसको उपन कर लो पर ऐसे कर नहीं सकते नही लेको दाएंगे उसको खुल के दिखाएंगे उसके बाद ही इसका डेमो देंगी कैसे क्या करना है तो देखते हैं अभी कितना टाइम लगाएगा एगंटे का टाइम जी तो जादी हो गया है और मैंने अभी अपना दाल चावल बनाए थे अब हर घड़ी घड़ी यह बना बना नहीं कर सकते हैं पॉपकॉर्न बनाया थे उसको थे मैंने अभी पांच बजे अभी शाड़े-पांच ओर पांच बजे तक शाड़े-चार बजे रख दिए थे बने दाल चावल बन गए तो नास्ता करके हजबन चले गए नास्ता मतलब वही थोड़ा बहुत खाना ज तो फ्रिज वाले का इंतजार करते करते साड़े सास से भी ज्यादा हो गए थे लेकिन फाइनली वह आ गए थे और हजबन भी लेके आए थे उनको नीचे मिल गए थे तो वह फिर इसके दिरे दिरे इसको ओपन कर रहे थे तो मैंने वहीं से वुडियो मैं स्टार्ट कर दी औ पर बहुत ज्यादा क्रावन था मतलब बच्चे बहुत मस्ती कर रहे थे तो अभी आपको आगे चलके में तुड़ी सी दिखाऊंगी औरिजिनल वाइस कैसी है वरना मैं उन भाइया की वाइसी इसमें करती तो अकेली थे वह और इसको निकाल रहे थे तो इसका जो डबब हो ना तो अभी भी क्या रिटर्न हो सकता है इसी लिए मैंने नहीं खोला था तो फ्रेज रखा हुआ था तो खोल खोल के उसको मतलब नीचे टेप बगर लगी होती है वह सब निकाल रहे थे हुए और मतलब बहुत अच्छे थे नॉर्मली बहुत अच्छे से समझा रहे थ पड़ोस के भी आ गए थे मतलब उसकी फ्रेंट रनाया की और यहां पर वह समझाना रहा था और इस फ्रीज की क्या खासे थे इसमें अंदर कुछ नहीं है सब कुछ बाहर इसी पैनल से हमको सब कुछ करना है तो यह चीज यहां पर इसमें नई लगी इसलिए हमने इसको प आरी भी यह बीच में पूद पड़ा अपनी चाह के लिए यह चाह को बहुत दीवाना है तो यह मेरे आता है चाह जरूर ठीके जाता है तो मैंने इसको देखते ही फटा-पड से चाह बढ़ाई मैं मेरे को भी चाह चिलती मैं तीती हम पर यह ज्यादा परेसन करता है और अ अबी इसको चालू किया अभी एक दू बंटे यसी चलेगा उसके बाद इसमें इसका सामा अभी उसको ठोड़ा ठीकवी का करना बाकी अनाया के हाथ से करा देसी मूब अबस यह टमाटर का रहा है मेंगे साड़ रुपय कि लोग अजिए मिर्च खता हो रही है खली नमक है अबसे बाद कर दोड़ा रही है खली नमक है बचिक तब मुझे